हेलो फ्रेंड्स, मैं आपका दोस्त डॉक्टर सुनील कुमार और आप देख रहे हैं Dr Kumar Education Clinic. आज हम बात करेंगे Fasting के बारे में। बहुत सारे लोगों ने एक क्वेरीज रखी है कि भाई Fasting के बारे में एक वीडियो बनाइए। आ, लोग बात करते हैं लगातार कि Fasting से ओबेसिटी कम हो सकती है या Fasting करने से जो मेटाबॉलिक प्रॉब्लम है, जो डाइजेस्टिव प्रॉब्लम है वो ठीक हो सकती हैं। और एक कॉमन क्वेश्चन रहता है ओबेसिटी वाले जो लोग हैं या फिर जिनको आईबीएस है या अल्सर है जिनको, या पेट में गैस या दूसरी प्रॉब्लम्स बनी रहते हैं, वो जनरली लोग ये मानते हैं, उनका एक ऐसा मानना है कि वे Fasting करने से उनकी ये प्रॉब्लम्स ठीक हो सकती हैं। लेकिन आप बिल्कुल गलत तरीके से चीज़ों को समझ रहे हैं और गलत डायरेक्शन में आप अपने को ले जा रहे हैं। Fasting के क्लिनिकल हेल्थ बेनिफिट होते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। और Fasting से हम बहुत सारी प्रॉब्लम्स को काफ़ी हद तक कंट्रोल कर लेते हैं या उसमें क्लिनिकली फ़ायदा भी होता है। बट Fasting एक बहुत ही स्पेशलाइज्ड प्रैक्टिस है। Fasting को कभी भी आप खुद से या फिर उसके बारे में पूरी तरीके से बगैर जाने ना करें, क्योंकि Fasting की अलग-अलग कंडीशंस होती हैं। और सबसे पहले मैं बात करूंगा कि कुछ बीमारियां हैं जिनमें Fasting की जा सकती है, लेकिन Fasting का सही तरीका होना बहुत ज़रूरी है। और यदि आपने सही तरीके से सही फूड पे Fasting नहीं की तो उससे आपको क्लिनिकली नुकसान होंगे और आपकी प्रॉब्लम्स और ज़्यादा कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगी। तो सबसे पहले हम आते हैं कि Fasting से हमें क्या फ़ायदा होता है। क्लिनिकली यदि हम Fasting को देखें तो Fasting से बॉडी को डिटॉक्स किया जा सकता है, पीएच लेवल को मेंटेन किया जा सकता है। और यदि आपका पीएच लेवल गड़बड़ा रहा है या आपको बहुत ज़्यादा टॉक्सिन्स हैं, आपको स्किन डिसीज़ है, आपको हेयर फॉल है, आपको फोड़ा फुंसी बहुत ज़्यादा होते हैं या फिर आपको ओबेसिटी है, तो आप Fasting कर सकते हैं। लेकिन Fasting का क्लिनिकल बेनिफिट सबसे पहले है कि Fasting आपकी बॉडी में जो एक्स्ट्रा कैलोरी है, बॉडी के अंदर जो टॉक्सिन्स हैं या फिर बॉडी के जो क्लिनिकली पैरामीटर हैं उनको रेगुलेट करने में काफ़ी हद तक मदद करता है। जो मेटाबॉलिक लोड है, जब वो लोड कम हो जाएगा तो आपको क्लिनिकली दूसरे लेवल पे भी फ़ायदा देखने को मिलेगा। जैसे एग्जाम्पल के लिए यदि आप बहुत ज़्यादा कैलोरी लेते हैं जिसमें कि बहुत ज़्यादा ऑयली और स्पाइसी और बहुत ज़्यादा स्वीट्स और जंक फूड जाता है, सपोज इसको इस तरीके से समझ सकते हैं कि यदि आपको एक दिन में पंद्रह से सौ अठारह सौ कैलोरी की ज़रूरत है, 1500 टू 1800 कैलोरी की आपको ज़रूरत है, और यदि आप मोर देन 2000 या 2500 से ज़्यादा कैलोरी लेते हैं तो आप पर डे कुछ ना कुछ एक्सेसिव कैलोरी ले रहे हैं। और वो एक्सेसिव कैलोरी कई बारी obesity, fatty liver, diabetes, hypertension, migraine, depression, skin disease और बहुत सारी प्रॉब्लम्स का इनडायरेक्टली कारण बनती है। तो सबसे पहले है कि आपने जो एक्स्ट्रा कैलोरी लिया है वो आपका बर्न हो जाएगा, फिर आपको क्लिनिकली बेनिफिट होंगे।
दूसरा, सेलुलर लेवल पे प्योरीफिकेशन करती है, यानी Fasting से आपको सेलुलर लेवल पे प्योरीफिकेशन होता है, यानी जो आपकी सबसे छोटी यूनिट है सेल, उसके लेवल तक आपको डिटॉक्सीफाई हो जाता है, प्योरीफिकेशन हो जाता है। तो Fasting का अपना एक ये बेनिफिट है। अब हम आते हैं कि यदि आप ओबीज़ हैं, आपका फैटी लिवर है, आपको डायबिटीज़ है, आपको हाइपरटेंशन है, या आपको माइग्रेन है, या आपको डिप्रेशन है, या फिर आपको कोई दूसरी प्रॉब्लम है, मेडिकली डायग्नोज प्रॉब्लम यदि कोई आपको है, तो आप Fasting तो कर सकते हैं, लेकिन आप Fasting में कंटिन्यूस सिक्स आवर से ज़्यादा एम्प्टी स्टमक ना रहें। Fasting का फिर तरीका आपको बदलना होगा। आप वेजिटेबल पे Fasting कर सकते हैं, आप फ्रूट पे Fasting कर सकते हैं, आप खिचड़ी दलिया पे Fasting कर सकते हैं, आप वाटर पे Fasting कर सकते हैं, आप कोकोनट वाटर पे Fasting कर सकते हैं, आप जूस पे Fasting कर सकते हैं। बट ये मेक श्योर करिए कि सिक्स आवर में आपको कुछ ना कुछ फूड आपको लेना होगा, यानी जितनी आपकी रिक्वायरमेंट है, जितनी आपको भूख लगती है, उससे आप आधा खाएं, यानी फिफ्टी परसेंट सुबह, दोपहर, रात को। आप मेक श्योर करें कि और दूसरे फूड ना खाएं, यानी आप मल्टीपल जो फूड लेते हैं जिसमें कि आपकी सब्जी भी होती है, दाल भी होती है, एग भी होता है, मिल्क भी होता है, यानी मल्टीपल फूड, यानी आप जैसे चार दवाइयाँ एक साथ लेना हार्मफुल है, उस तरीके से ही चार तरीके का खाना एक साथ ना लेने से आपको बहुत सारे बेनिफिट होंगे। आप एक तरह का कोई फूड चुन सकते हैं और वन वीक आप Fasting पे रह सकते हैं, लाइक एप्पल Fasting कर सकते हैं, वाटर Fasting कर सकते हैं, जूस Fasting कर सकते हैं, वेजिटेबल Fasting कर सकते हैं, खिचड़ी दलिया पे Fasting कर सकते हैं, कोकोनट वाटर पे Fasting कर सकते हैं। बट मेक श्योर कि वन वीक तक आपको केवल एक ही फूड का चुनाव करना है और केवल वो ही फूड लेना है जिससे कि आपके बॉडी में ना केवल प्योरीफिकेशन होगा, डिटॉक्सीफाई होगी बॉडी, आपकी बॉडी में ऑक्सीडेशन बढ़ेगा, हाइड्रोलाइज हो जाएगी पूरी बॉडी, और आपकी बॉडी प्यूरी प्योरीफाइड होने के साथ साथ आपका यूरिक एसिड डिक्लाइन करेगा, आपका ब्लड शुगर सेटल्ड होगा, आपका ब्लड प्रेशर सेटल्ड होगा, आपको माइग्रेन डिप्रेशन में ड्रामेटिकल फ़ायदे होंगे और मेक श्योर आपका वेट भी डिक्लाइन होगा। यदि आप इस तरीके से Fasting करते हैं तो वन वीक के अंदर आपका थ्री टू फाइव के जी वेट भी रिड्यूस हो जाएगा। बट मेक श्योर जितना आपका एपेटाइट है, जितना भूख है, उसका आधा खाना है। और आप यदि ओबीज़ हैं तो आप किसी भी लिक्विड पे Fasting करिए, जूस, वाटर, वेजिटेबल्स। यदि आप डायबिटिक हैं तो आप खिचड़ी दलिया पे Fasting कर सकते हैं, एक चपाती पे Fasting कर सकते हैं, सब्जी पे, वेजिटेबल्स पे Fasting कर सकते हैं, यानी एक चपाती दोपहर, एक सुबह, एक रात को।
एक कटोरी, एक बाउल जो लगभग 200 हंड्रेड एम एल जिसमें कि आपका कुछ भी आ जाए, खिचड़ी, दलिया या फिर सब्जी, वो तीन बार आप खा सकते हैं। और जो डायबिटिक पेशेंट हैं, जिनको ब्लड प्रेशर है, जिनको माइग्रेन डिप्रेशन है, मेक श्योर उनको Fasting के दौरान भी लिक्विड ज़रूर लेना है, यानी वाटर वो स्टॉप नहीं करेंगे। So that is a right way, clinical way of fasting, जिससे आप clinical health benefit आपको मिल सकते हैं और आपकी जो लाइफ स्टाइल, मेटाबॉलिक जो प्रॉब्लम्स हैं, बीमारियां हैं, उनमें आपको डायरेक्टली फ़ायदा होगा। आपकी gut प्योरीफाई होगी, आपका लिवर प्योरीफाई होगा, आपकी किडनी प्योरीफाई होगी और उससे आपको क्लिनिकली हेल्थ बेनिफिट होंगे। Thank you very much, thanks for watching.